हेलो दोस्तों मैं सोरो मलिक आप सभी का टोपिक स्टेड में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के ओनलाइन टेस्ट में हम देखने वाले विटामिन से लेटिड बहुत सारे इंपोर्टेंट कोशन जो की हमेशा आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं तो आप इस टेस्ट को एंट तक लगाईए और बताईए कि इन में से आप कितने सही कर पाते हैं और अगर आप सही नहीं कर पाते तो साथ ही साथ मैं आपको आंसर भी बताता रहूंगा तो याद करते चलिएगा क्यूंकि आपके एक्जाम के पॉइंटों के से वीडियो बहुत इंपोटेंट रहने वाली है तो अगर आप चाहते हैं लगातार इसी तरीके की ओनलाइन वीडियो प्रैक्टिस वीडियो मैथ की वीडियो की वीडियो मिलती रहे तो नीचे रैडिकल के बटन को दबा करके बैल आइकन को जरूर ओन कर लिजेगा आपके पास डिली नोटिफिकेशन पहुचने स्टार्ट हो जाएंगे चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को और प्लीज अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो का अपने दोस्तों को भी सेर करिएगा और लाइक जरूर करिएगा यहाँ पर पहला कोशन है विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है तो आपको हरी कोशन में 5-6 सेकिंड मिलेंगी जिसमें आप आंसर नीचे कमेंट बुक्स में बता सकते हैं तो बिल्कुल सही है यहाँ पर ओप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा कोशन ममर दू किस विटामिन की कमी से खून का बहना रुकता नहीं है तो बिल्कुल सही है अगर आप यहाँ पर ओप्शन ए लगा रहे हैं कोशन ममर थिरी किस विटामिन की कमी से एनीमिय हो जाता है तो very good अगर आप option D लगा रहे हैं ठीक है तो चलिए next question पे चलते हैं Question number 4 मनुश्य में नेत्रों के संचालन के लिए कौन सा vitamin आवश्चक है बहुत important question है सारे के सारे अगर test पसंद आएगा तो like चुरूर करिएगा तो बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे question number 4 का right answer option A लगा रहे हैं Question number 5 पालक की पत्यां किस खनीज तत्व का सरोथ हैं तो बिल्कुल सही यहाँ पे 5 वे का right answer option A हो जाएगा Question number 6 कौन सा विटामिन मनुष्य के मुत्र के साथ उत्सरजित होता है बहुत ही अच्छा question है 6 और यहाँ पे right answer option D हो जाएगा यानि कि B और C दोनों ही आपके होते हैं Question number 7 साथ वे पे आ जाते हैं 7 question है कि किस विटामिन का निर्मान तवचा में होता है यह question भी बहुत बार पूछा जा चुका है थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ सायद आपको reading करने में प्रोब्लम ना हो Question number 7 का right answer option C हो जाएगा Question number 8 लंबे समय तक निकोटेनिक अमल की कमी से होने वाला रोग कोन सा है तो बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे question number 8 का right answer option B लगा रहे हैं Question number 9 गाएं का दूद किस विटामिन का अच्छा सुरोत नहीं है तो बिल्कुल सही है अगर आप यहाँ पे option C लगा रहे हैं Question number 10 विटामिन B complex कितने विटामिनों का समू है तो यह भी काफी अच्छा question है Question number 10 का right answer option A हो जाएगा Question number 11 दूद किस खनीज तत्व का अच्छा सुरोत है तो सभी को पता हो गएं आपे तो ग्यारवे का right answer option A हो जाएगा Question number 12 विटामिन D का अच्छा सुरोत है तो देखें यहाँ पे विटामिन D के जो अच्छा सुरोत है option के coding A और B दोनो right answer हो जाएगे बट विटामिन D का अगर option यहाँ पे सच्छा मतलब बोला जाए और आपको option दे रखाओ यहाँ पे sun तो यहाँ पे sun is the right answer हो जाएगा ठीक है तो बट अभी option के coding यह दोनों ही right answer हो जाएगे Question number 13 विटामिन C किसमे सायक है तो बिल्कुल सही यहाँ पे इसका भी right answer C हो जाएगा यानि कि A और B दोनो right answer हो जाएगे ठीक है चलिए next question पे चलते है Question number 14 है sulfur के सरोध बताएगे तो यहाँ पे देखे A, B और C meat, अंडा, मचली सभी के सभी sulfur के सरोध है यानि कि option D right answer हो जाएगा Question number 15 chlorine का स्रीर में क्या कारिया है तो बिल्कुल से यहाँ पे 15 का राइट आंसर option A हो जाएगा Question number 16 गर्ववती इस्तिरी में vitamin A की देनिक आवश्यक्ता बताए तो बिल्कुल से यह अगर आप यहाँ पे option D लगा रहे है Question number 17 तवचा की देखभाल किस परकार की जा सकती है तो बिल्कुल से यहाँ पे 17 का राइट आंसर option A हो जाएगा Question number 18 संतुलित आहार की एक विसेश्ता बताएं तो एटीन का यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा D बिल्कुल सही 19 का राइट आंसर बताएं एक ऐसी संस्था का नाम बताएं जो विश्व इस्थर पर सवास्त की समश्यों को दूर करने के लिए परियारत है तो परियारत कौन है आपे वे बिल्कुल सभी आप सभी को पता होगा ओप्शन A is the right answer ठीक है World Health Organization Question number 20 है साधान व्यक्ति के संतुलित बोजन में प्रोटीन की मात्रा क्या होनी चाहिए तो 20 का यहाँ पे राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप यहाँ पे ओप्शन B लगा रहे है ठीक है भई 56 ग्राम Question number 21 पे चलते है 21 है आपका प्रोटीन का सिरीर में क्या कारिया है तो बिल्कुल सही अगर 21 का D option आप लगा रहे हैं तो very good right answer D हो जाएगा Question number 22 2 कार्बोहाइडरेट का मुख्य सरोथ है तो यहाँ पे 22 का रहे है अंसर हो जाएगा D यह सभी Question number 23 23 खालिस्थान मुख्या रूप से संचित भोजन को उर्जा के रूप में एक्रित करती है एक्रित करती है तो बिल्कुल सही 23 का यहाँ पे रहेट आंसर ओप्शन ए हो जाएगा Question number 24 खालिस्थान तत्व इंसुलीन हार्मोन का निर्मान करता है तो बिल्कुल सही 24 का रहेट आंसर ओप्शन ए हो जाएगा 25 दातों के इनमेल के निर्मान में कौन सायक है तो 25 का यहाँ पे देखी रहेट आंसर ओप्शन ए हो जाएगा 26 अंड़ा किसका उत्तम सरोथ है तो इसके ओप्शन यहाँ पे आपको नीचे मिलेंगे यह 4 ओप्शन इसके तो इनमें से रहेट आंसर आपको बताना है तो यहाँ पे 26 का देखी रहेट आंसर ओप्शन सी हो जाएगा यह दोनों A और B इस दर रहेट आंसर Q27 आहारी रेशो खाली स्थान भी कहलाते है Q27 बताएगा बिल्कुल से 27 का रहेट आंसर ओप्शन D हो जाएगा Q28 मास पेश्यों की सुचारू किरिया के लिए किन खनीजों की प्रियाप्त मात्रा में आवश्यक्ता होती है तो 28 का यहाँ पे देखे राइट आंसर हो जाएगा Q29 केल्चम की अधिक्ता से पढ़ने वाले कू प्रभाब बताएगा तो 29 का यहाँ पे राइट आंसर ओप्शन C हो जाएगा ठीक है भई Q30 का यहाँ पे राइट आंसर ओप्शन D हो जाएगा Q31 साइनो कोबाल एमीन नामक विटामिन किस नाम से जाना जाता है साइनो कोबाल एमीन तो बिलकुर सही 31 का राइट आंसर ओप्शन B हो जाएगा Q32 प्रोटीन में कौन सेतत पाए जाते हैं तो यहाँ पे बिलकुर सही राइट आंसर ओप्शन D हो जाएगा 33 वसा के मुख्य सरोट क्या है देखे अपना स्कोर बताईएगा जितने आंसर आते हैं कमेंट बोक्स में कमेंट करते रहा करें तो बिलकुर सही है वसा के मुख्य सरोट क्या है 33 का राइट आंसर ओप्शन D हो जाएगा यह सभी है ठीक है सभी को पता है 34 जल का मानव पोशन में क्या कारिया है तो 34 का राइट आंसर ओप्शन A हो जाएगा 35 पोशक तत्व कितने परकार के होते हैं 35 का राइट आंसर ओप्शन B हो जाएगा ठीक है भई Q36 विटामिन B12 की कमी के लक्षन बताए जाते हैं तो बिल्कुल सही है आपे 36 का राइट आंसर ओप्शन D हो जाएगा दोस्तों अगर आपको ये टेस्ट पसंद आया है तो लाइक कर दीजेगा, सेर कर दीजेगा सारे के सारे आंसर मैंने आपे दे दिया है अगर आपको इसकी पीडियाप डाउनलोड करनी है तो टोपिक स्टडी के टेलिग्राम चैनल पे जाएए चैनल पे जाके टोपिक स्टडी सर्च करिए सर्च करने के बाद में जोइन कर लीजेगा और जोइन करने के बाद में आप वहाँ से पीडियाप डाउनलोड कर सकते हैं सारी पीडियाप आपे मिल जाती है Current Affair की, Online Test की, Math की, Reasoning की जो भी Important Information होती है कोई Latest Job की वो सब कुछ आपको यहां से मिलता रहता है तो अगर आपको कोई भी Feedback देनी है तो नीचे Comment Box में दे सकते हैं अगर Personally कोई चीज आपको बता नहीं है इस लेवल तक Change करिए कुछ और Improvement चाहते हैं तो Direct आप मुझे भी Follow कर सकते है Facebook और Instagram पे सर्च करिएगा Saurab Malik S-A-U-R-A-B-H M-A-L-I-K और 17K Add कर दीजेगा Last में अगर आप Instagram पे सर्च कर रहे हैं Without any space, space मत दीजेगा नाम के बीच में कहीं पे भी Saurab Malik 17K ठीक है, यह Search करिएगा Instagram पे और वहाँ पे Follow करके जो भी आपका doubt है, किसी question में doubt है तो आप वहाँ पे पूछ सकते हैं अगर आपने वीडियो को like share नहीं किया है तो like share कर दीजेगा, test पसंद आता है तो यार खुदी like कर दिया करो अपने दोस्तों को भी share जरूर कर दिया अगरे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए take care, वीडियो को देखने के बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन सुब हो